दश्रत एक श्वाकु वंज के राजा अज और रानी इंदुमती के पुत्र थे अपने पिता की अकाल मृत्यू के बाद उन्होंने अयोध्या के सिंगहासन पर आरूड हुए दश्रत का राज्या भिशेक एक महान समारोह था जिसमें अत्यंत धूमधाम और धार्मिक विधियों का आयोजन किया गया शास्त्रों में वर्णित है कि राजपुरोहितों द्वारा संपन्न किये गए अनुष्ठान रश्यों के आशीरवाद और अयोध्यावासियों की हर्शोलास पूर्ण उत्सवों ने इस अवसर को अविस्मरणिय बना दिया एक युवा राजा के रूप में दश्रत को प्रारंभ में अनेक चुनौतियों का सामना करना पड़ा राज्य को स्थिर्ता और शांती बनाए रखने के लिए सशक्त नेत्रित्व की आवशक्ता थी अपनी वीर्ता और प्रग्या के लिए प्रसिद्ध दश्रत ने अपने मंत्रियों और प्रजा का विश्वास जीता उनके शासनकाल को न्याय, वीर्ता और धर्म के प्रती उनकी प्रतिबद्धता के लिए जाना जाता है अपने शासन को सुद्रड बनाने के लिए दशरत ने पडोसी राजियों के साथ रणनीतिक संध्याओं की अन्य राजाओं और रशियों के साथ उनकी मित्रता ने उनके राज्य में शान्ती और सम्रिद्धी को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमी का निभाई इन संधियों ने न काफ्रमंदी न केवल उनके राज्य को बाहरी खत्रों से सुरक्षित रखा बलकि सांस्कृतिक और आर्थिक आदान प्रदान को भी बढ़ावा दिया कौशल्या कोसल राज्य के राजा की पुत्री थी वे अपनी गरिमा, बुद्धी मत्ता और धर्म के प्रती समर्पन के लिए जानी जाती थी दश्रत और कौशल्या का विवाह राजनीतिक संधियों को मजबूत करने और क्षेत्र में स्थिर्ता लाने के उद्देश्य से हुआ था विवाह एक भव्य आयोजन था जिसमें दूर-दूर से राजा और रशी शामिल हुए कौशल्या की शाही वन्शावली और उनके नैतिक गुणों ने उन्हें दश्रत की प्रधान रानी बनने के योग्य बनाया प्रधान रानी के रूप में कौशल्या ने राज्य के प्रशासन और आध्यात्मिक मार्ग दर्शन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई उनकी बुद्धी मत्ता और न्याय प्रियता के कारण वे दश्रत को राज्य के मामलों में सलाह देती थी कौशल्या अपने पती और राज्य के प्रती अटूट समर्पन रखती थी और उनके साननिध्य से राज महल में संतुलन और शांती का अनुभव होता था कैकेई केके राज्य के राजा अश्वपती की पुत्री थी अपनी सौंदर्य और वीर्ता के लिए विख्यात कैकेई एक कुशल सारती और योध्धा थी दश्रत ने कैकेई से एक युद्ध के दौरान मुलाकात की जहां कैकेई ने उनकी प्राणरक्षा की यह घटना दश्रत के हिर्दे पर गहरी चाप छोड़ गई और उनके विवाह का मार्ग प्रशस्त किया यह विवाह केवल एक राजनीतिक संधि नहीं था बलकि आपसी सम्मान और प्रशंसा पर आधारित था विवाह समारोह अत्यंत धूमधाम से संपन्न हुआ जिसने दो सशक्त राज्यों के मिलन को उजागर किया कैकेई का प्रभाव राजमहल में उनके साहस और दश्रत के प्रेम के कारण अत्यधिक था वे न केवल एक रानी थी बलकि युद्ध और रणनीती में दश्रत की विश्वसनिय साथी भी थी कैकेई की कूटनीती और युद्ध कौशल को उच्च सम्मान प्राप्त था और वे कई सैन्य अभियानों में दश्रत के साथ रहती थी उनकी उपस्थिती से राज्य की रक्षा और संधियों को मजबूती मिली सुमित्रा मगद राज्य के राजा की पुत्री थी अपनी शांत स्वभाव और करुणा मई प्रकृती के लिए जानी जाने वाली सुमित्रा का विवाह दश्रत से एक और महत्वपूर्ण संधिके रूप में हुआ इस विवाह ने मगद राज्य के साथ दश्रत के संबंधों को सुद्रड किया विवाह समारोह एक शांति पूर्ण और हर्शोल्लास पूर्ण अवसर था जो दोनों राज्यों के सौहार्द पूर्ण संबंधों का प्रतीक था सुमित्रा का महल में योगदान उनकी पोशनकारी और सहायक प्रकृती से चिहनित था वे दश्रत और अपनी सहरानियों के लिए एक मजबूत सहारा और सांत्वना का सुरोध थी सुमित्रा की बुध्धिमत्ता और विवादों को सुलज़ाने की क्षमता ने उन्हें राजपरिवार में एक महत्वपूर्ण स्थान दिलाया उनकी कोमल और समझदार प्रवृत्ति ने महल में सभी का दिल जीत लिया और उन्हें अक्सर राजपरिवार का हृदय माना जाता था तशरत और उनकी तीन रानियों के बीच के संबंध जटिल और बहु आयामी थे प्रत्येक रानी अपने विशिष्ट गुणों और क्षमताओं के साथ महल में सामंजस्य और संतुलन बनाई रखती थी कौशल्या उनकी बुद्धिमत्ता और धर्मनिष्ठा ने सुनिष्चित किया की महल सुचारू और न्यायपूर्ण ढंग से संचालित हो वे सभी के लिए एक मात्रिस्वरूप थी और राजमहल के आध्यात्मिक और नैतिक मार्गदर्शक के रूप में कार्य करती थी कैकेई उनकी वीर्ता और रणनीतिक बुद्धि ने उन्हें दशरत के सैन्य अभियानों में एक अनिवार्य साथी बना दिया उनकी प्रबल उपस्थिती ने राज्य की प्रशासनिक शक्ती और उर्जा को बढ़ावा दिया सुमित्रा उनकी करुणा और मध्यस्थता कौशल ने महल में एक्ता और शान्ति को बढ़ावा दिया वे सभी सदस्यों के लिए सहारा और देखभाल का स्रोथ थी रानिया एक दूसरे के प्रती आपसी सम्मान और सहयोग की भावना रखती थी प्रत्येक अपने कर्तव्यों और जिम्मेदारियों में एक दूसरे का पूरग बनती थी उनके सामुहिक प्रयासों ने अयोध्या को दशरत के शासन में सम्रिध्धी और खुशहाली प्रदान की दशरत एक प्रसिद्ध योध्धा राजा थे जिनके शासनकाल में कई सैन्य अभियान हुए जिनसे उनके राज्य का विस्तार हुआ और सुरक्षा सुनिश्चित हुई उनकी वीरता और रणनीतिक क्षमता ने मित्रों और शत्रों के बीच उन्हें सम्मान और भय का पात्र बना दिया दशरत के शासनकाल का एक महत्वपूर्ण युद असुरों के खिलाफ था और विनाश फैलाते दशरत जो अपने युद्ध कौशल के लिए प्रसिद्ध थे अपनी सेनाओं का नित्रित्व करते हुए असुरों से लड़े युद्ध अत्यंत उग्र था जिसमें दशरत ने अद्भुत साहस और कौशल का प्रदर्शन किया उनकी विजय ने न केवल राज्य को सुरक्षित किया बलकि उन्हें एक प्रचंड योद्ध के रूप में स्थापित किया दशरत के शासन का एक और महत्वपूर्ण अभियान सम्हाला राज्य के विरुद्ध था जो शक्ती में बढ़ते हुए अयोध्या के लिए खत्रा बन गया था इस अभियान में दशरत की रणनीतिक कुशलता स्पष्ट थी जहां उन्होंने योजना बद्ध तरीके से कई चालें चलकर सम्हाला को पराजित किया इस विजे ने उनके राज्य का विस्तार किया और उन्हें एक महान विजेता के रूप में प्रतिष्ठित किया दशरत को गंधर्वों के आक्रमन से भी अपने राज्य की रक्षा करनी पड़ी जो अपने युद्ध कौशल के लिए प्रसिद्ध थे गंधर्वों ने अयोध्या पर आक्रमन करने का प्रयास किया लेकिन दशरत ने अपनी प्रशिक्षित सेना के साथ इस आक्रमन को विफल कर दिया यह विजय राज्य की सुरक्षा बनाए रखने में महत्वपूर्ण थी और दशरत के शासन की शक्ति को दर्शाती थी सीमा पर पडोसी कबीले और छोटे राज्यों के साथ लगातार संघर्ष होते रहते थे दशरत की सैन्य कुशल्ता ने सुनिश्चित किया कि इन संघर्षों का शीग्र समाधान हो उनकी सेनाओं को तेजी से संगठित करने की क्षमता और युद्ध क्षेत्र में उनकी रणनीतिक चतुराई इन विजयों में महत्व पूर्ण भूमी का निभाई दशरत को समय समय पर आंतरिक विद्रोहों का भी सामना करना पड़ा ये विद्रोहों अकसर असंतुष्ट प्रांतों या महत्वा कांक्शी सरदारों द्वारा होते थे दशरत ने इन विद्रोहों को कुशलता पूर्वक दबाया जिसमें उनके न्याय प्रिय और प्रखर निर्णेयों ने राज्य में पुनह, शांती और व्यवस्था बहाल की दशरत का शासनकाल न केवल युद्धों में उनकी वीरता के लिए जाना जाता था बलकि उनके कुशल प्रशासन और न्याय प्रियता के लिए भी प्रशन्सित था वे एक धर्म निष्ठ राजा थे जिन्होंने अपने राज्य में धर्म और न्याय का पालन सुनिष्चित किया उनके न्याय प्रिय निर्णयों और प्रजा के प्रति उनकी करुणा ने उन्हें प्रजा का प्रिय बना दिया। दशरत ने राज्य में एक प्रभावी न्याय प्रणाली की स्थापना की। उनका मानना था कि धर्म और न्याए एक सशक्त राज्य के मूल स्तंब होते हैं। वे व्यक्तिगत रूप से कई मामलों की सुनवाई करते थे और सुनिश्चित करते थे कि सभी को न्याए मिले। उनके न्याय के सिध्धान्त वेदों और धर्म शास्त्रों पर आधारित थे और वे सदैव निश्पक्ष निर्णे के लिए जाने जाते थे। वे सदैव प्रजा के सुख दुख में सहभागी होते और उनकी समस्याओं का समाधान करते थे। दशरत, धार्मिक अनुष्ठानों और यग्यों के प्रती विशेश रूप से समर्पित थे। उन्होंने अपने शासनकाल में कई महत्वपूर्ण यग्यों का आयोजन किया। जिनमें प्रजा की समर्द्धी और राज्य की सुरक्षा के लिए विशेश प्रार्थनाएं की गई। दशरत का शासनकाल उनके वीरता, न्याय प्रियता और धर्म निष्ठता के लिए जाना जाता है। उनके द्वारा स्थापित किये गए मानदंडों और सिध्धान्तों ने अयोध्या के भविश्य को सुरक्षित और सम्रिध बनाया। उनका जीवन और शासन धर्म, साहस और न्याय का प्रतीक बना और उन्हें इतिहास में एक आदर्श राजा के रूप में स्मरण किया गया।